तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की Infranews. पहली खबर आ रही है Udupi Cochin Shipyard लिमिटेड से, जो कि कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड की ही एक सब्सिडरी कंपनी है और इन्होंने एक इंटरनेशनल ऑर्डर जीता है Wilson ship owning AS Norway से। और दोस्तों सबसे अनोखी बात यह है कि ये जो ऑर्डर जीता गया है वो है छः new generation diesel electric ships को बनाने के लिए और 3800 diesel W T general cargo vessels ही होने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर basically future proof dry cargo vessels ये होंगे और जो कंपनी है इनको डिजाइन करने वाली है वो है कोनोशिप इंटरनेशनल। यहाँ पर बेसिकली इन शिप्स का मतलब ये होता है कि ये प्योरली डीजल इंजन में नहीं चलेगी, ये, ये जो डीजल जनरेटर्स भी होंगे वो इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट किए जाएंगे, जिसके बाद में बैटरी एंड हाइब्रिड सिस्टम के अंदर स्टोर किया जाएगा। अगर आप जानते हो कि हाइब्रिड कार्स कैसे चलती है तो सिमिलरली हाइब्रिड शिप्स भी ये चलेंगे और इनको जो है चलाया जाएगा यूरोप के कोस्टल वाटर्स के अंदर। यहाँ पर बहुत बड़ी बात यह है कि हमारे देश की कंपनी को नॉर्वे, जो one of the most developed देश आता है और शिपिंग मैरीटाइम के अंदर भी अच्छा खासी इनकी पकड़ है, इनसे इंडियन कंपनी को ऑर्डर मिला है। ये अभी ऑब्वियसली प्राइस के मामले में तो बड़ा होगा ही, जो 580 करोड़ की वैल्यू रखता है, लेकिन कहीं ना कहीं पर इंडिया की जो शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री है वो कॉम्पिटिटिव है दुनिया भर के अंदर, चाहे वो साउथ कोरिया हो या चाइना, ये यहाँ पर दिख रहा है। अगली दूसरी जो खबर आ रही है वो हमारे इंडियन आर्मी के कम्युनिकेशन सिस्टम से रिलेटेड है, जहाँ पर एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है आईकॉम टेली के साथ में 1035 units of 5 and 7.5 ton radio relay communication equipment containers को प्रोक्योर करने के लिए। ये बेसिकली 500 करोड़ का एक कॉन्ट्रैक्ट है और ये बहुत ज़रूरी होगा आर्मी के लिए जब वो अलग-अलग जगह बेसेस सेटअप करना चाहेंगे कम्युनिकेशन के साथ। यहाँ पर इसकी वजह से हमारे पूरे के पूरे जो डिफेंस रिलेटेड एक्टिविटीज़ है उनको आर्मी ठीक से कोऑर्डिनेट कर पाएगी। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो एक नए फ्रेट सेक्शन के कमीशनिंग से रिलेटेड है, जहाँ पर Ahraura और DDU Section जो है वो ट्रेन मूवमेंट के लिए ओपन कर दिया गया है और जो 1875 किलोमीटर लंबा सोननगर बिहार से लेकर सानंद गुजरात का जो पूरी के पूरे DFC की रेल लाइन है वो अब कंटिन्यूअस बन गई है, जिसके वजह से 77.2% ऑफ DFC का काम कंप्लीट हो चुका है और अभी कंटेनर जो है वो डायरेक्टली बिहार से गुजरात जा पाएंगे। वैसे जो JNPT तक का स्ट्रेच है वो भी ऑलमोस्ट रेडी है, जिसके कारण अभी जल्दी हमें 100% DFC भी मे बी आने वाले कुछ महीनों में ही ओपन होते हुए नजर आएगा। तो दोस्तों जो लोग नहीं जानते तो EDFC और WDFC जो है उनके बीच में दिल्ली हरियाणा के पास से एक कनेक्शन भी गुजरता है, जिसकी वजह से EDFC से train WDFC and vice versa जा सकते हैं। ये कंप्लीट होने की वजह से ये इतना बड़ा स्ट्रेच कंप्लीट हो पाया। अगली दूसरी खबर आ रही है वो है दामोदर रिवर वैली कॉर्पोरेशन से, जिन्होंने कहा है कि अपना एनुअल पावर जनरेशन वो आने वाले 7 साल के अंदर डबल करेंगे और करेंटली जो इनकी पावर जनरेशन 7000 मेगावाट की है ईयरली, उसको अप्रॉक्सीमेटली 15000 मेगावाट तक ले जाएंगे और इसके लिए जो इन्वेस्टमेंट वो करेंगे वो होगी 60,000 करोड़ रुपीस का और न्यू पावर प्लांट्स का इंस्टॉलेशन इसके अंतर्गत किया जाएगा। तो दोस्तों जो नए पावर प्लांट्स होंगे उनकी कैपेसिटी होगी 8000 मेगावाट की, जिसकी वजह से ये एग्जिस्टिंग कैपेसिटी में एड ऑन होते हुए इतने बड़े कैपेसिटी का पावर जनरेशन हो जाएगा। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है तिरुवनंतपुरम से और स्पेसिफिकली तो केरला से, जहाँ पर वंदे भारत एक्सप्रेस के सक्सेसफुल ऑपरेशंस के बाद में ये डिसाइड किया गया है कि वंदे मेट्रो ट्रेन भी इस स्टेट के अंदर चल सकती है और इसके लिए प्लानिंग एंड मीटिंग्स की जा रही है रेलवे बोर्ड के साथ में। तो आप जानते हो कि मुंबई के अंदर वंदे मेट्रो कॉन्सेप्ट के लिए ऑलरेडी अप्रूवल मिला है दो सौ अड़तीस ट्रेन का। हमें अब तो वैसे प्रोटोटाइप देखने मिला नहीं है, आने वाले कुछ महीनों में देखने मिलेगा। लेकिन बेसिकली जो केरला के स्टेट्स के अंदर के बड़े बड़े शहर है उनके बीच में लोगों की ट्रैवलिंग अच्छी खासी होती है और हंड्रेड किलोमीटर का डिस्टेंस जो है लोग कई बार ट्रैवल करते हैं दिन में। तो ऐसी चार पाँच ट्रेन दिन में चल सकती है जहाँ पर लोग ट्रैवल करें और यहाँ पर वंदे मेट्रो कॉन्सेप्ट अप्लाई किया जा सकेगा। अगली खबर दोस्तों जो रही है Foxconn से, जो एक ताइवानीज कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरर है। आप जानते हो आईफोन भी इंडिया के अंदर यही बनाते हैं और इन्होंने कहा है जून सिक्सटीन को कि वो ईवी मार्केट को देखते हुए इंडियन गवर्नमेंट को कुछ चीज़ों के अंदर कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो एक ईवी प्रोसेसिंग प्लांट या एक ईवी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भारत में बना पाए। और ये स्पेसिफिकली अभी इनिशियली बात हो रही है टू व्हीलर ईवीज के बारे में, स्कूटर्स वगैरह के बारे में। तो जो इंडियन डेलीगेशन है ताइवान का, उन्होंने इंडियन गवर्नमेंट के साथ में डिस्कशंस किया है। महाराष्ट्र, तेलंगाना, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, इन सारे स्टेट्स लेवल पर भी इन्होंने बातें की है। तो होपफुली हमें जल्दी इस कंपनी के द्वारा भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में नजर आएगा। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है नोएडा इंटरनेशनल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट से रिलेटेड, जो जेवर में बन रहा है और इसका 47% वर्क कंप्लीट हो गया है। ऐसी खबरें हमें मिली है जहां पर जो ये 5700 करोड़ रुपीस का फीस वन है इस प्रोजेक्ट का, इसके अंतर्गत ये इंपॉर्टेंट काम हो गया है। तो दोस्तों जो Swiss Zurich international AG company है वो ओवरसीइंग का काम कर रही है, कंस्ट्रक्शन का, सुपरविजन कंसल्टिंग का काम यही कर रही है। और 16 बोर्ड मीटिंग जो लखनऊ में हुई थी उसके प्रोग्रेस रिपोर्ट के दौरान ये बात पता चली है। तो दोस्तों अभी बहुत मतलब कम समय हुआ है इस एयरपोर्ट के प्रोग्रेस को। वैसे अगर देखें जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट या नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये डिले बहुत साल तक रहे थे, लेकिन जब इनका कंस्ट्रक्शन शुरू हुआ या एटलीस्ट नवी मुंबई केस में जब ये कंस्ट्रक्शन अच्छे से शुरू हुआ अडानी के अंदर आने के बाद, तब से इन एयरपोर्ट्स की स्पीड जो है कंस्ट्रक्शन की वो बहुत ही ज़्यादा अनोखी रही है और इसके वजह से ये इतना काम इतना जल्दी हो पाया है। प्रॉबेबली जो आने वाले डेढ़ साल के अंदर हमें इन दोनों एयरपोर्ट्स पर से थोड़ी initial flights, testing flights at least देखने मिलेगी। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है इंडिया यूएस रिलेशन से रिलेटेड, जहां पर जो NASA के टॉप फॉर्मर ऑफिशियल है उनके द्वारा कहा गया कि इंडिया एक स्लीपिंग जायंट है स्पेस सेक्टर के अंदर और इसीलिए NASA और इंडिया के बीच में पार्टनरशिप्स या इसरो के बीच में पार्टनरशिप्स होना बहुत ज़रूरी है। और जो पीएम हमारे विजिट कर रहे हैं अभी करेंटली यूएस के अंदर, उनमें जो डिस्कशंस होंगे उनमें ये डिस्कशन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है हमारे देश के अंदर होने वाली इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, जहां पर Digital India इनिशिएटिव के अंतर्गत the infrastructure finance secretariat IFS को स्थापित किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत। और बेसिकली एक वेबसाइट का रिवैम्प्ड वर्जन है जहाँ पर कई फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स जो है स्पेशली इंफ्रा के अंदर या दूसरे सेक्टर्स के अंदर, वो लोग इनके थ्रू अप्लाई कर पाएंगे देश के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए, और साथ साथ इनका प्रोसेसिंग भी जो है बाद में गवर्नमेंट बैकएंड में करेगी और देखने भी मिलेगा कि क्या क्या इन्वेस्टमेंट हो रही है। वेबसाइट जो है वो है W W W dot P P P in India government dot in और इसके जरिए जो भी स्टेक होल्डर्स इंडिया में इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनके लिए ईजी बन जाएगा। आज के AskPT सवाल के बारे में बात करें तो प्रसेनजीत भट्टाचार्य पूछते हैं, why there is no dedicated corridor between Kolkata and Mumbai? Most of the mining belt and steel factories come in this route. Due to number of freight trains, often passenger trains get delayed here. Why can't we make dedicated corridor from Dankuni to the outskirts of Mumbai? तो देखो यार, कैसा है ना कि पहले जो प्रायोरिटी डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है और ऑब्वियसली DVC जो है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव प्रोजेक्ट्स है, ये दोनों proper eastern and western side में बने हैं। डानकुनी से लेकर दिल्ली के बीच में आप बोल सकते हो या दिल्ली से लेकर फिर बाद में मुंबई के बीच में बोल सकते हो, और दोनों कॉरिडोर को कनेक्ट किया गया है। इनफैक्ट आज की डेट में ही मैंने आपको बोला, आज की न्यूज़ में मैंने आपको बोला कि अभी डानकुनी से लेकर सीधा सीधा गुजरात तक जो है सामान वैसे भी ट्रांसफर किया जा सकता है डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के ऊपर, और बाद में मुंबई तक एक्सटेंशन भी जल्दी खुल जाएगा। तो यहाँ पर एग्जिस्टिंग फैसिलिटीज़ की बात करें तो कोलकाता से मुंबई सामान ईजिली आ सकता है इन ट्रैक्स को छोड़ते हुए, बट पूरा DFC कंप्लीट होने के बाद अगर हम डायरेक्ट स्ट्रेच बनाते हैं डानकुनी और मुंबई के बीच में तो इशू ये आएगा कि यहाँ पर यूजेज की प्रोबेबिलिटी तो है, लेकिन वो इतनी ज़्यादा नहीं है जितनी एक EDFC या WDFC पे होगी। हाँ, EDFC और WDFC के रूट पे जाने की वजह से मालगाड़ियों को ज़्यादा लंबा रूट लेना पड़ेगा, लेकिन फिर भी ये बेटर होगा। अब आज ये जो फ्यूचर की हम बात करें तो साउथ में भी DFC दो बने गए हैं, एक नॉर्थ साउथ बनाया गया है, एक नॉर्थ साउथ बताया गया है, एक ईस्ट वेस्ट बताया गया है। तो जो ईस्ट वेस्ट वाला कॉरिडोर होगा वो इस रूट पे ज़रूर चलेगा, लेकिन जो प्रायोरिटी है इंडियन गवर्नमेंट की वो है कि हमारी ये जो दो कॉरिडोर्स हैं इनको पहले कंप्लीट किया जाए, क्योंकि चाहे रूट लंबा क्यों ना हो और कोई दूसरी जो इश्यूज आपने कहे फ्रेट ट्रेन की वजह से पैसेंजर्स का लेट होने वाला है स्पेशली छत्तीसगढ़ एरिया के अंदर, वो इश्यूज को सॉल्व करने के लिए थोड़ी दिक्कतें अभी भी आने वाली है, लेकिन एक डेडिकेटेड फ्रेट लिंक मौजूद है। उम्मीद करता हूँ आपके सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा। अगर आपके पास कोई सवाल है तो आप उसे हैशटैग AskPT के साथ मुझे पूछ सकते हो। अगर आप कोई न्यूज़ सबमिट करना चाहते हो तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी और मिलेंगे अगले वीडियो।